हाय फ्रेंड्स, ठाकुर इलेक्ट्रिकल के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में आपको Transformer के parallel ऑपरेशन के बारे में बताऊंगा। आखिर हमारे को Transformer को parallel में जोड़ने की आवश्यकता पड़ी ही क्यों, तो इस वीडियो में आपको इसके बारे में बताऊंगा। तो जहाँ पे हमारी बिजली पैदा होती है, जिसको बिजली घर या फिर पावर हाउस बोलते हैं, वहाँ पे कई छोटे छोटे Transformer लगे होते हैं जिनको इस तरह से आपस में parallel में कनेक्ट किया होता है। अगर इस तरह से parallel में कनेक्ट ना करके वहाँ पे एक ही Transformer यूज़ किया जाए, बड़े वाला Transformer यूज़ किया जाए, तो उसमें अगर वो Transformer कभी ख़राब हो जाता है, उसमें कोई फॉल्ट हो जाता है, तो उस Transformer की मेंटेनेंस के लिए जो पूरी पावर है, पूरी सप्लाई है, वो कट हो जाती है। जब हम उस Transformer को रिपेयर करते हैं तो उस टाइम जो पूरी हमारी आउटपुट सप्लाई है, जितनी भी सप्लाई आगे जा रही है, वो पूरी कट हो जाती है, जिससे कि पूरी सप्लाई बंद हो जाती है। इसीलिए इस समस्या को हल करने के लिए इस तरह से जो है parallel में Transformer को जोड़ा जाता है। इस तरह से parallel में Transformer को जोड़ने से क्या होता है, अगर इनमें से कोई एक Transformer ख़राब हो जाता है तो उसको सप्लाई से हटाकर उसकी मेंटेनेंस की जाती है और उस दौरान दूसरे जो Transformer parallel में कनेक्टेड है उनसे सप्लाई ली जाती है, जिससे कि हमारी सप्लाई में कोई भी बाधा नहीं होती, हमारी सप्लाई कंटिन्यू चलती रहती है और ये Transformer रिपेयरिंग में रिपेयरिंग के लिए चला जाएगा। इस तरह से हम parallel में जोड़ने से अपने Transformer की जो देख रेख है उसको भी सुविधाजनक, मतलब सेफ्टी से सेफ्टी के साथ सप्लाई को ऑफ करके कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सप्लाई का बंद होने का कोई भी डर नहीं रहता है, क्योंकि हमारी आउटपुट सप्लाई बाकी Transformer से चलती रहती है। हम इनमें से किसी भी Transformer, अगर हम किसी भी Transformer को चेक करना चाहते हैं कि इसमें कुछ भी चेक करना चाहते हैं, चाहे ऑयल हो, वॉशिंग्स हो और हमारा ब्रीदर में सिलिका जेल वगैरह, तो हम इसमें से Transformer की सप्लाई कट करके उसको चेक कर सकते हैं। और जो हमारी सप्लाई है, आउटपुट सप्लाई है, वो बाकी दूसरे दो जो Transformer parallel में कनेक्टेड है उनसे चलती रहेगी। तो ये जो बेनिफिट्स ये parallel में Transformer को जोड़ने के हैं। Parallel में Transformer को कैसे जोड़ते हैं? Parallel ऑपरेशन में क्या होता है कि ये Transformer के एक साइड के सिरे एक जगह पे कनेक्ट होंगे और दूसरे साइड के दूसरी जगह पे कनेक्ट होंगे। आप देख सकते होंगे, यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे मैंने तीन Transformer को parallel में जोड़ा है। आप चार, पाँच, छः जितने भी चाहे उतने Transformer parallel में कनेक्ट कर सकते हैं अपनी आवश्यकता के अनुसार। तो यहाँ पे मैंने तीन Transformer को parallel में जोड़ रखा है, आप देख सकते हैं। ये हमारी प्राइमरी साइड है, ये सेकेंडरी साइड है, ये दूसरा Transformer, ये तीसरा Transformer. तो इसमें प्राइमरी साइड की फर्स्ट वाला सिरा निचली साइड जुड़ा है। ये मेरा यहाँ पे मैंने सिंगल फेस Transformer की parallel ऑपरेशन को दर्शाया है। यहाँ पे मैं आपको फेस न्यूट्रल दिखा देता हूँ।
ये मैंने इसमें फेस न्यूट्रल दिखाया। यहाँ पे जो फर्स्ट Transformer की प्राइमरी वाइंडिंग है उसका पहले वाला सिरा मैंने न्यूट्रल पे कनेक्ट किया है और दूसरा फेस पे कनेक्ट किया है। तो दूसरे Transformer का भी पहला सिरा न्यूट्रल पे और दूसरा फेस पे, तीसरे में भी इसी तरह से कनेक्ट किया है और आउटपुट साइड में भी इसी तरह से हमने कनेक्ट किया है। आप देख पा रहे होंगे कि ये जो Transformer मैंने यहाँ पे लगाए हुई है स्टेप डाउन Transformer है। ये वोल्टेज को स्टेप डाउन करके 11 केवी से 440 वोल्ट में कन्वर्ट कर रहे हैं। इस तरह से ये आप देख पा रहे होंगे ये parallel में कनेक्टेड है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि parallel में लैंप को किस तरह से जोड़ते हैं। उसी तरह से सेम ये भी कनेक्टेड है। ये एक लैंप, ये दो लैंप, ये तीन लैंप। एक साइड के सिरे एक जगह पे कनेक्ट होने हैं और दूसरी साइड के सिरे दूसरी जगह पे कनेक्ट होते हैं और यहाँ से इनमें सप्लाई दी जाती है। तो इसी तरह से ये भी कनेक्टेड है। एक साइड के सिरे तीनों Transformer के फर्स्ट वाले सिरे जो है न्यूट्रल पे कनेक्ट है और सेकंड वाले टर्मिनल जो है फेस पे कनेक्टेड है। और इससे फिर हम सप्लाई ले सकते हैं, यहाँ से फेस, यहाँ से न्यूट्रल सप्लाई ले सकते हैं। सॉरी, इस साइड से नहीं, इस साइड से जो हमारी आउटपुट साइड है यहाँ से हम सप्लाई ले सकते हैं। यहाँ पे जो हमारी वोल्टेज होगी वो 440 वोल्ट ही होगी, क्योंकि parallel में जो वोल्टेज है वो सेम रहती है, इसलिए यहाँ पे जो वोल्टेज है वो 440 वोल्ट है। 440 वोल्ट इस Transformer से भी आएगी, ये भी 440 देगा, ये भी 440 देगा। Parallel ऑपरेशन में जो कुछ एक शर्तें होती हैं उनको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि क्या-क्या शर्तें होती है Transformer ko parallel operation में लाने के लिए। तो सिर्फ इस वीडियो में सिर्फ आपको इतना बताया कि आखिर Transformer ko parallel में जोड़ने की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो ये थी आज की मेरी वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि Transformer ko parallel में जोड़ने की आवश्यकता क्यों पड़ी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching my video.